दोस्तों, मारुति सुजुकी के बाद भारत में दूसरे स्थान पर कार निर्माता के रूप में पहचानी जाने वाली Hyundai एक नई माइक्रो SUV लॉन्च करने के बारे में सोच रही है और Hyundai की top to bottom line up series में इस कार का स्थान Hyundai venue के एकदम नीचे रखा जाएगा। इस गाड़ी को Hyundai AX का कोड नेम दिया गया है और इसकी स्टाइल और डिज़ाइन सेंट्रो के K1 model से मिलती जुलती होगी। 2021 के अंत तक भारतीय सड़कों पर ये गाड़ी दौड़ती नज़र आ सकती है और आज हम आपको बताएँगे AX code name वाली सब गाड़ी की पूरी जानकारी। परंतु उससे पहले हमारे YouTube channel Real Auto News को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल के आइकन को दबा के भविष्य में ऐसे ही दूसरी लो बजट गाड़ियों की अपडेट्स मिस मत कीजिएगा। इस गाड़ी का टेस्ट प्रोडक्शन अप्रैल 2021 से शुरू किया जा चुका है और बड़े स्तर पर प्रोडक्शन सितंबर 2021 में शुरू होने की संभावना है। सोशल मीडिया पर लीक हुई कुछ तस्वीरों में नज़र आ रही ये SUV Hyundai वेन्यू का ही एक छोटा कॉम्पैक्ट वर्जन लग रही है। इसका डिज़ाइन भी महिंद्रा थार के जैसे बॉक्सी लग रहा है और ग्रिल का डिज़ाइन वेन्यू से काफ़ी मिलता जुलता है। एलईडी डीआरएल के साथ साथ मेन हेडलैम्प क्लस्टर को बोनट और बम्पर के आसपास रखा गया है। दक्षिणी कोरियाई कार निर्माता ये कंपनी आने वाले समय में विकासशील देशों की इकोनॉमी पर ध्यान देते हुए सस्ती कारें निकालने के बारे में भी अपनी स्ट्रेटेजी बना चुकी है। इस गाड़ी में एक छोटा बॉनेट मिलेगा, साथ ही पहियों के पास प्लास्टिक वाले व्हील आर्क उपलब्ध कराने की संभावना है। C pillar mounted door handles के साथ साथ शार्क एंटीना जैसी महँगी सुविधाएँ भी इसमें उपलब्ध कराई जाएँगी। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आने वाली इस SUV की लंबाई लगभग 3.7 मीटर होगी, जिसमें 1.1 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलेगा, जो कि 67 bhp की पार और 100 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करने की क्षमता रखेगा। सिक्योरिटी कंसर्न को ध्यान में रखते हुए आगे और पीछे डिस्क ब्रेक की सुविधा दी गई है। टीएफटी डिस्प्ले स्क्रीन के साथ एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो जैसे बेसिक सुविधाओं को भी ध्यान में रखा जाएगा। इसके अलावा wireless charging, automatic climate control, keyless entry, adjustable seat जैसे सामान्य फीचर्स से कोई समझौता नहीं किया गया है। आने वाले समय में दक्षिणी कोरिया में ही स्थित ग्वांगझू प्लांट से बनाई जाने वाली इस कार की लगभग एक साल में सत्तर हज़ार यूनिट बनाए जाने की संभावना है। भारत में सितंबर तक लॉन्च होने वाली इस कार की कीमत तीन लाख नौ हज़ार से शुरू होकर छह लाख रुपए के बीच में रखी जा सकती है। 2021 के अंत में इस कार को भारतीय मार्केट में लोकप्रिय मारुति एस्प्रेसो, रेनो क्विड और टाटा का आने वाला मॉडल हॉर्नबिल से प्रतिस्पर्धा करनी पड़ सकती है। ऐसी ही और भी अधिक जानकारी हासिल करने के लिए बने रहें हमारे YouTube channel Real Auto News पर। धन्यवाद।